Nitish जी कह रहे हैं कि आपको कहीं से पता चले कि किसका मर्डर किसने किया है तो आपको बताना चाहिए ना। और आगे साहब कहते हैं कि आपका सवाल अनुपयुक्त है। गजब सर, माने अब पत्रकार खोजे कि कौन किसको मार दिया, माने अब पत्रकार आपको इन्वेस्टिगेशन करके भी थे और फिर कोई सवाल पूछे तो आप डायरेक्ट कहते हैं कि आप किसके पाले से आते हैं। आपका पाला क्या है सर? ये आज तक आपकी राजनीति के करियर में कोई जान नहीं पाया कि आप कब कहां ढुलक जाते हैं। और आपने कितनी आसानी से कह दिया कि मैं आपसे सीधा पूछता हूं कि आप किस पाले से आते हैं। आप अपना डिसीजन लीजिए, हमारी बिरादरी के लोगों को निष्पक्ष रहने दीजिए। नमस्कार, मेरा नाम prashant rai है और आप जनता जंक्शन का स्पेशल सेगमेंट कटाक्ष देख रहे हैं। उसके बाद Nitish जी कहते हैं कि हम आप लोगों से पूछते हैं कि पहले क्या था, 2005 के पहले क्या था। सर, 2005 में हम पढ़ाई कर रहे थे और हम बिहार में नहीं कर रहे थे। हमको क्या मतलब कि 2005 में क्या था, हमको मतलब है कि अभी क्या हो रहा है। और आप कह रहे हैं कि कार्रवाई हो रही है। कौन सी कार्रवाई हो गई गोपालगंज के तीन मर्डर में? कौन सी कार्रवाई हो गई पटना के पार्षद के मरने के बाद? कौन सी कार्रवाई होती है रोज 28 लड़की की रेप के बाद? कौन सी कार्रवाई होती है Janta Junction के लड़के के पीएमसीएच में पिटा जाने के बाद? आपके पास कार्रवाई नहीं, सिर्फ शब्द है। और जिस जंगल राज का भभकी देकर आप अपना कार्यकाल चला रहे हैं, यही जंगल राज आपको एक दिन डुबो देगा। आगे चाचा जी कहते हैं कि बिहार अपराध के मामले में तेईसवें नंबर पर है और पहले जो अपराध होता था उससे अपराध बहुत कम हो रहा है। क्या चाचा, कितनी बार आपको हम आंकड़ा बताए, आज फिर बता रहे हैं, एकदम कान खोलकर सुनिएगा। 2001 में बिहार में पंचानवे हजार नौ सौ बयालीस आपराधिक मामले दर्ज हुए थे। 2002 में एक लाख एक हजार पचपन मामले दर्ज हुए थे। 2003 में अंठानवे हजार दो सौ अंठानवे, दो हजार चार में एक लाख पंद्रह हजार दो सौ सोलह, दो हजार पांच में एक लाख चार हजार सात सौ अठहत्तर। और अब इसके बाद का ग्रोथ देखिएगा Nitish जी, अगर आपका छोटका दिमाग ना हिल जाए तो कहिएगा। 2006 में बिहार में एक लाख दस हजार सात सौ सोलह केस दर्ज हुए थे। 2007 में एक लाख अठारह हजार एक सौ छिहत्तर, दो हजार आठ में एक लाख तीस हजार छह सौ तिरानवे। मजा आ रहा है ना Nitish जी आपके क्राइम के रेशियो का ग्रोथ देखकर। 2009 में एक लाख तैंतीस हजार पांच सौ पच्चीस, दो हजार दस में एक लाख सैंतीस हजार पांच सौ बहत्तर, दो हजार ग्यारह में एक लाख सैंतालीस हजार छह सौ तैंतीस, दो हजार बारह में एक लाख साठ हजार दो सौ इकहत्तर, दो हजार तेरह में एक लाख चौरासी हजार नौ सौ इकसठ, दो हजार चौदह में एक लाख पंचानवे हजार चौबीस, दो हजार पंद्रह में एक लाख पंचानवे हजार तीन सौ संतानवे, दो हजार सोलह में एक लाख नवासी हजार छह सौ इक्यासी और अब एकदम खूब जोर से ताली बजाकर स्वागत करिएगा, 2017 में दो लाख छत्तीस हजार सैंतीस केस बिहार में दर्ज हुए थे।
2018 में दो लाख बासठ हजार आठ सौ दो केस, 2019 में दो लाख उनहत्तर हजार छियानवे केस, 2020 की काउंटिंग अभी चल रही है। सुन लिए। और उसके बाद आप पत्रकार से पूछ रहे हैं कि आप किसके समर्थक हैं। वो सवाल पूछ रहा था, समर्थन की बात नहीं कर रहा था। और दूसरी बात, जब आप ये कह रहे थे कि दूसरे के कार्यकाल में जो अपराध हुआ आप उसको हाईलाइट क्यों नहीं कर रहे, तो सर जो अपराध 2005 के पहले हुआ उसको हाईलाइट अभी क्यों किया जाएगा? आपके कार्यकाल में 10 आदमी को रोज मारा जा रहा है और आप कह रहे हैं कि आपने अपराध को कम किया है। कौन से मुंह से सर? सत्ता के उच्चतम स्थान पर बैठने के लिए इतना गिर जाइएगा, इसका भी अंदाजा नहीं था। इतनी बौखलाहट के बाद रुपेश हत्याकांड के 4 दिन बाद एक और आदमी को लटका दिया गया। लटका दिया माने बंदूक से गोली मार दिया। और हुजूरे आला का फरमान आया है कि हमसे सवाल बिल्कुल मत पूछिए, क्योंकि 2005 के पहले बहुत ज्यादा क्राइम रेशियो था और इसीलिए अभी भी बहुत ज्यादा होगा। हुजूरे आला को यह पता नहीं है कि उनके द्वारा दिया गया 48 घंटे का अल्टीमेटम कब का पूरा हो चुका है। उनको शायद यह भी नहीं पता है कि ऐसे कई मर्डर रोज होते हैं जिनकी सुध लेने वाला कोई नहीं होता है। लेकिन हमारे साहब तो बहुत जोर से आकर यह कहते हैं कि हमने तो बिहार को अपराध से बिल्कुल मुक्त कर दिया है। और उन्हीं साहब के पीछे खड़े थे हमारे मंगल पांडे जी। मास्क संभालते हुए साहब कुछ बोल नहीं पा रहे थे, कहे कि हो सकता है कि उनको क्रिकेट का स्कोर जानने का मन कर रहा हो। लेकिन एक बात तो तय है, वो ये कि मुख्यमंत्री बनने के बाद नीतीश कुमार की बौखलाहट जिस तरीके से सामने आ रही है, वो ये दर्शाता है कि मुख्यमंत्री साहब कहीं ना कहीं फेल हो रहे हैं और उनके इस फेलियर के पीछे सिर्फ उनका ही हाथ है। कहें कि अल्टीमेटम देने के बाद भी अगर पुलिस को एक सुराग तक ना मिले और फिर मुख्यमंत्री साहब आकर कहें कि आप लोग 2005 के पहले हुए मामलों को हाईलाइट करिए, तो सोचिए ना कितनी शर्म की बात है उस प्रदेश के लिए और उस प्रदेश में रह रहे लोगों के लिए। लेकिन क्या फर्क पड़ता है, ये बिहार है, वही बिहार जहां पर 28 लड़कियों का रेप रोज होता है और कोई पूछने वाला नहीं होता है। वही बिहार जहां मर्डर के बाद अल्टीमेटम के सिवा कुछ मिलता ही नहीं है। वही बिहार जहां नीतीश कुमार मस्त गद्दा पर सोकर ऑर्डर दे रहे होते हैं और उनके डीजीपी साहब पत्रकारों का फोन नहीं उठाते हैं। और जब पत्रकार कहते हैं कि आप डीजीपी को हमारे सामने फोन लगाइए, तो हमारे मुख्यमंत्री साहब कहते हैं कि हम मोबाइल लेकर थोड़ी चलते हैं। अरे सर, तो सीएम का कुर्सी भी छोड़ दीजिए और किसी उस पर काबिल काबिल आदमी को बैठा दीजिए, तब न लगेगा कि आप सच में स्वार्थी नहीं है। पत्रकारों के बीच में आकर यह जोर से चिल्लाना कि आप किसके पाले में हैं और उससे पूछना कि अपने साथियों से कह दीजिए कि वो भी ठीक से रहें, यह दर्शाता है कि उस प्रदेश का मुख्यमंत्री कितना बौखलाया हुआ है। और इस बात का प्रमाण है कि सूबे में सब कुछ सही नहीं चल रहा है। हर बार ये गाना गा देना कि पिछले कार्यकाल में कैसा था और इस कार्यकाल में कैसा है, इस पर गौर कीजिए, इससे काम नहीं चलेगा। काम इस बात से चलेगा कि आप इस बात को प्रमाणित करिए कि आपने अपने सूबे को कितना स्वच्छ रखा है। जिस अपराध के नाम पर आप सत्ता में आए हैं, उसी अपराध के साथ आप खिलवाड़ कर रहे हैं और कह रहे हैं कि आपको अगर पता है तो हमको बताइए ना कि किसने मर्डर किया है। तो एक काम करिए ना सर, हम ही को बना दीजिए डीजीपी, खूब बढ़िया से काम करेंगे और इतना बढ़िया काम करेंगे कि बंदूक उठाने से पहले डेढ़ सौ बार नहीं सोचवा दिए तो कहिएगा बाकी सब कुछ सही चल रहा है। इतना सही कि कब सरकार गिर जाए इसकी कोई गारंटी नहीं है। इतना सही कि तेजस्वी यादव मुंह बाए खड़े हैं मुख्यमंत्री बनने के लिए। इतना सही कि भाजपा वाले अपना अलग राप अलाप रहे हैं, लेकिन किसी को इस बात की चिंता नहीं है कि बिहार का क्या होगा। बिहार से किसी को मतलब थोड़ी है। धन्यवाद।